दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। 20 फरवरी बहुत महत्वपूर्ण तारीख बन गई है चुनावी प्रक्रिया के हिसाब से। 20 फरवरी को ही पंजाब की जो 117 सीटें हैं उनके लिए मतदान होगा और 20 फरवरी को ही यानी तीसरा जो चरण है उत्तर प्रदेश के चुनाव का, उसमें उनसठ सीटों, उनसठ सीटें ये 16 जिलों की हैं, जिसमें कि बुंदेलखंड के इलाके हैं, पश्चिम उत्तर प्रदेश के भी इलाके कुछ हैं और इसके अलावा अवध जो क्षेत्र माना जाता है उत्तर प्रदेश के मध्य का, वहाँ की भी सीटें हैं। तो कुल मिलाकर बड़ा ही दिलचस्प है कि 20 तारीख का जो मुकाबला है वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए और समाज के लिए भी, अवाम के लिए भी, मतदाताओं के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, दो प्रदेशों तक जो फैले हुए मतदाता हैं उनके हिसाब से। लेकिन दोस्तों आज हम बात केवल केंद्रित करेंगे पंजाब पर। पंजाब में चुनाव की जो गहमा-गहमी है बिल्कुल अपने चरम पर है। प्रधानमंत्री कई बार जा चुके हैं। आज जब मैं बुधवार को आपसे बात कर रहा हूं, आज भी आ, उनका दौरा था। इधर संत रविदास, रैदास जिनको कहा जा कहा गया है, और संत रैदास की जयंती के मौके पर जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं पंजाब में काम करने वाली, सबने मत्था टेका। कोई बनारस स्थित उनके जो उनका जो बहुत बड़ा स्थल है संत रैदास का, वहाँ गए लोग, बहुत सारे लोग। इसके अलावा प्रधानमंत्री जी ने दिल्ली में ही संत रैदास का जो एक बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर स्थल है, वहाँ धार्मिक स्थल, वहाँ जाकर उन्होंने झाल मजीरा बजाया और भजन सुना। तो ये जो रैदास जी की जो स्मृति को आज इतना महत्वपूर्ण सियासतदानों ने माना, उसकी वजह भी पंजाब का चुनाव है। और पंजाब के चुनाव में जो दलित-फैक्टर है, उत्तर प्रदेश में भी है, लेकिन पंजाब के चुनाव में जो ये दलित-फैक्टर है वो इसलिए महत्वपूर्ण है कि पंजाब में बत्तीस फीसदी दलित आबादी है, बत्तीस फीसदी। और उस हिसाब से देखा जाए तो पंजाब एक अद्भुत प्रदेश है जो उत्तर प्रदेश, बिहार या हिंदी हार्टलैंड के और जो सूबे हैं उनसे काफ़ी डिफरेंट है। अब बहुत कम लोगों को ये अंदाज है कि जो गुरु ग्रंथ साहब हैं, जो सिखों का जो सबसे महानतम जो एक दार्शनिक वैचारिक ग्रंथ है, धार्मिक ग्रंथ है, उसमें संत रैदास भी शामिल हैं। संत रैदास दलित उत्पीड़ित समाज में पैदा हुए बेगमपुरा के स्वप्नदर्शी विचारक, और ये गलत नहीं कहा जाता है कि दुनिया में समानता का जो दर्शन है, वो माना जाता है कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन, फ्रांस की राज्य क्रांति, या ये भी माना जाता है बहुत सारे लोगों द्वारा कि कार्ल मार्क्स के दास कैपिटल आने के बाद उनकी वैचारिकी को पूरी दुनिया में जाना गया समानता के दर्शन के तौर पे। लेकिन अपने देश में पंद्रहवीं शताब्दी में जो बहुत सारे संत थे, लेखक थे, बुद्धिजीवी थे, कवि थे, समता का दर्शन, समता की विचारधारा का वह भी अपने ढंग से प्रचार कर रहे थे। ये बात सही है कि उनके पास जो दार्शनिक आधार था उस समानता का वो मानवीय था, वो आर्थिक जो पक्ष उसका है वो बहुत स्ट्रांग नहीं रहा होगा। लेकिन संत रैदास उन लोगों में थे जिन्होंने अपने बेगमपुरा के जरिए मनुष्यता का, एक बेहतर समाज का अद्भुत सपना बुना और वो आज भी रिलेवेंट है। लेकिन दिलचस्प यह है कि जितने सियासतदान आज रैदास जी की जयंती के अवसर पर मत्था टेके, झाल मजीरा बजाए, उनको समानता के इस दर्शन में कोई यकीन नहीं है। असमानता बढ़ाने वाली आर्थिक नीतियां, राजनीतिक प्रशासनिक नीतियां, सारी की सारी नीतियां वही अडॉप्ट करते हैं। भारत में असमानता जो बढ़ी है हाल के वर्षों में वो बेहिसाब है और जो ग्लोबल इंडेक्स है वो भी बताता है कि दुनिया में असमानता जिन मुल्कों में सर्वाधिक बढ़ी है उनमें भारत एक है। तो ऐसी स्थिति में संत रैदास के प्रति जो ये समर्पण नेताओं का दिखाई देता है उसकी वजह इस बार कम से कम तो पंजाब का चुनाव है। तो दोस्तों, पंजाब के चुनाव पर अगर हम बात केंद्रित करें, हम सब जानते हैं कि पंजाब में पिछले कई काफ़ी वर्षों से, काफ़ी समय से एक बार कोई सरकार आती है, फिर दूसरी बार वो नहीं आती, किसी दूसरी पार्टी की आ जाती है। अकाली दल के बाद कांग्रेस आई, कांग्रेस पहले थी, इसके बाद अकाली दल आया। तो ये परिवर्तन पाँच-पाँच साल बाद होता रहा है। क्या इस बार भी ऐसा होगा? इसकी वजह ये सवाल इसलिए बनता है क्योंकि charanjeet singh channi के मुख्यमंत्री बनने के बाद, और अब तो कांग्रेस पार्टी ने उनको अपना फेस भी डिक्लेयर कर दिया है, तो उनके समर्थकों ने जबरदस्त प्रचार किया पूरे पंजाब में कि आप ये मत मानिए कि पांच साल सरकार charanjeet singh channi की थी, वो तो अमरिंदर सिंह की सरकार थी। और अमरिंदर सिंह के बारे में कांग्रेस पार्टी स्वयं कह चुकी है कि वो केंद्र में जो सरकार चलाने वाले लोग हैं उनके नक्शे कदम पर काम कर रहे थे, इसलिए उनको कांग्रेस की उस रूप में सरकार न कहा जाए। यकीनन वो कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, लेकिन एजेंडा जो है अमरिंदर सिंह जो सेट कर रहे थे, जिस एजेंडे पर वो काम कर रहे थे, उनका कहना है, ये दावा कांग्रेस पार्टी के नेता कर रहे हैं कि वो उनके साथ मिली भगत उनकी थी।
तो charanjeet singh channi अपने को अमरिंदर सिंह की जो पार्टी की सरकार थी, उनकी नेतृत्व में जो सरकार कांग्रेस की थी, उससे काफ़ी अपने को डिस्टेंस एक मेंटेन करते हैं, एक दूरी बनाते हैं और वो ये कहते हैं कि उनको तो मौका नहीं मिला उतना, तो उन्हें फिर से मौका मिलना चाहिए। तो एक ये दलील कांग्रेस पार्टी के नेता नुक्कड़ सभाओं में, जिले में, गांव में, कस्बे में, हर जगह ये बात कह रहे हैं। दोस्तों, पंजाब के पिछले चुनाव को अगर आप देखिए 2017 में, तो उस चुनाव में जो पंजाब में तीन रीजन है पंजाब में दोस्तों, और संयोगवश चूंकि पंजाब में मैं एक जर्नलिस्ट के तौर पे काफ़ी समय पहले पोस्टेड था और मैंने पंजाब के इन तीनों रीजन्स को मैंने देखा है, समझा है। उसमें मालवा जो है सबसे बड़ा है और जो माझा है उसके बाद है, दोआबा जो है उससे उसके बाद तीसरे स्थान पर है अगर आबादी के हिसाब से, मतदाताओं के हिसाब से देखें। 2017 के चुनाव में मालवा में जो टोटल उनहत्तर सीटें अगर हैं टोटल, तो उसमें 40 सीटें मिली थी कांग्रेस पार्टी को। माझा में 25 सीटें हैं, उसमें 22 सीटें कांग्रेस पार्टी को मिली थी। दोआबा में 23 सीटें हैं, 15 सीटें कांग्रेस पार्टी को मिली थी। और आम आदमी पार्टी जिसने पहली दफा पहली दफा विधानसभा चुनाव लड़ा, उसको मालवा में 18 सीटें मिली, यानी बेहतर उसने परफॉर्म किया। लेकिन इस बार जो चुनाव हो रहा है, शिरोमणि अकाली दल जो है वो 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 माझा में और दोआबा में तो सीटें पाई, मालवा में भी पाई, लेकिन उसकी परफॉर्मेंस बहुत ख़राब रही, बहुत ख़राब रही और निश्चित रूप से उसकी एक निर्णायक पराजय थी। ऐसी स्थिति में माना यह जा रहा है कि इस बार भी अकाली दल की स्थिति अच्छी नहीं है, भारतीय जनता पार्टी से उसका अलगाव हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी वहां पर अब अमरिंदर सिंह की जो लोक कांग्रेस है, पंजाब लोक कांग्रेस, उसके साथ उसने अलायंस बनाया है। पंजाब में उन्होंने एक नई पार्टी अमरिंदर सिंह ने बना ली है और दोनों पार्टियां मिलकर चुनाव लड़ रही हैं। अब कितनी सीटें उनको मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, इसके बारे में तरह-तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। लेकिन जितने चुनाव के विश्लेषक हैं, पंजाब के जितने एक्सपर्ट हैं, लगभग सभी मान रहे हैं कि पंजाब में जो लड़ाई है वो ट्रायंगुलर है और उसमें भारतीय जनता पार्टी और अमरिंदर सिंह नहीं आते, उनकी पार्टी नहीं आती। तो ये ट्रायंगुलर लड़ाई वो उन, मानना है सबका कि कांग्रेस पार्टी बनाम आम आदमी पार्टी बनाम शिरोमणि अकाली दल और बहुजन समाज पार्टी है। शिरोमणि अकाली दल और बीएसपी के बीच में गठबंधन है, लेकिन हम सब जानते हैं कि charanjeet singh channi के कांग्रेस का फेस होने के चलते और मौजूदा मुख्यमंत्री होने के चलते दलित वोटों में, दलित मतदाताओं में बीएसपी को लेकर कोई आकर्षण इस बार उतना नहीं बचा है। और वैसे भी पंजाब में या दूसरे सूबों में, उत्तर प्रदेश के अलावा जहां भी बहुजन समाज पार्टी के कुछ विधायक चुने जाते हैं, वो बहुत आसानी से तोड़ लिए जाते हैं। जो पार्टी डोमिनेंट होती है और जिसको सरकार बनाने में कुछ विधायकों की ज़रूरत होती है, उनका सबसे पहले प्रयास होता है बीएसपी के विधायकों को तोड़ना और या निर्दलियों को तोड़ना। पंजाब और आपके मध्य प्रदेश और राजस्थान में ऐसा होता रहा है। तो दोस्तों, अभी जो पंजाब के हालात हैं उसमें माना यह जा रहा है कि मालवा रीजन में आम आदमी पार्टी कांग्रेस को इस बार कड़ी टक्कर दे रही है। सवाल इस बात का है कि कड़ी टक्कर वो किस लेवल की दे रही है? क्या वाकई वो कांग्रेस को रिप्लेस कर देगी? क्या वो कांग्रेस को मालवा रीजन में, जो उसका सबसे अधिक प्रभाव क्षेत्र रहा है कांग्रेस पार्टी का एक दौर में और पिछले चुनाव में भी, क्या उसको मात दे देगी? सिर्फ माझा में और दुआबा में ही कांग्रेस आगे रहेगी? क्योंकि अभी भी लोग मानते हैं कि माझा और कांग्रेस, माझा में और दुआबा में कांग्रेस की के मुकाबले अगर देखा जाए तो आम आदमी पार्टी कहीं नहीं है। तो अगर मालवा की लड़ाई में आम आदमी पार्टी अच्छी सीटें पाती है तो यकीनन पंजाब की जो विधानसभा है वह हंग हो सकती है, वो त्रिशंकु विधानसभा की तरफ उन्मुख हो सकती है, झुक सकती है। क्योंकि शिरोमणि अकाली दल को जो लोग बिल्कुल नज़रअंदाज कर रहे हैं और ये मानकर चल रहे हैं कि उसका बिल्कुल जनाधार खत्म हो गया है, वो ऐसा है नहीं वस्तुतः। और कई बार ऐसा देखा गया है कि हमारे देश में जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, चाहे वो टीवी चैनल हो चाहे अंग्रेजी के अखबार हों, वो एक खास ढंग से चुनाव की रिपोर्टिंग करते हैं। अभी इस वक्त अगर देखा जाए तो आम आदमी पार्टी का पंजाब के चुनाव में कुछ वैसा ही पक्ष लिया जा रहा है जैसा हमने 2014 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में उतरता हुआ मीडिया देखा था। और मीडिया ने भी उस चुनाव में बीजेपी के लिए माहौल बनाने में बहुत अहम भूमिका निभाई थी। इस बार भी मीडिया का बड़ा हिस्सा आम आदमी पार्टी के लिए पंजाब में माहौल बनाने में सबसे आगे दिखाई दे रहा है। और दिलचस्प बात यह है कि वो भारतीय जनता पार्टी और अमरिंदर सिंह, जिनके लिए माना जाता है, उसका नाम ही पड़ गया है कि वो सत्ता पक्ष के नज़दीक है मीडिया, खासकर जो टी टीवी चैनल जो हैं देश के, लेकिन वो बीजेपी और अमरिंदर सिंह की पार्टी के लिए बैटिंग नहीं कर रहे हैं। वो इसलिए नहीं कर रहे हैं कि उनको मालूम है कि ये पार्टी बहुत कमज़ोर है, ये गठबंधन बहुत कमज़ोर है। तो उनका जो निशाना है बुनियादी तौर पर कांग्रेस है और कांग्रेस को निशाना बनाने के लिए आम आदमी पार्टी उनके लिए एक बेहतर पक्ष दिखाई दे रही है। तो अपने देश में मीडिया भी एक निष्पक्ष ढंग से रिपोर्टिंग के बजाय अपने मनोभावों को एक तरह से जनता पर थोप रहा है, ताकि जनता उसकी रिपोर्टिंग को पढ़कर तय स्वयं करे कि किधर जाना चाहिए, किधर नहीं जाना चाहिए। तो एक तरह से जिस तरह चुनाव सर्वेक्षण अपने देश के वो वो सर्वेक्षण से ज़्यादा लोगों के बीच ओपिनियन बनाते हैं, वैसे ही मीडिया रिपोर्टिंग भी आजकल ओपिनियन क्रिएट करने के काम आ रही है, ऐसा देखा गया। अब जैसे उदाहरण के तौर पे आज ही की घटना मैं बताऊं, कल पंजाब में कांग्रेस के एक नेता जो बुनियादी तौर पे एक बौद्धिक हैं, एक अधिवक्ता हैं, उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। क्यों दे दिया? अब इसको भी मीडिया ने ज़्यादा नहीं लिखा है, लेकिन उनके इस्तीफे को काफ़ी नैतिक महत्वपूर्ण बनाने की कोशिश की है। वजह यह थी कि उनके बेटे भी स्वयं उम्मीदवार होने की इच्छा रखते थे और वो चाहते थे नेताजी कि उनके बेटे को टिकट मिले, लेकिन टिकट नहीं मिला, लिहाजा वो नाराज़ थे और नाराज़ थे उन्होंने पार्टी छोड़ दी। लेकिन पार्टी छोड़ने के एवज में उन्होंने जो बातें कही वो काफ़ी महत्वपूर्ण और वैचारिक थी, जैसे कि कांग्रेस का कोई भविष्य नज़र नहीं आ रहा है, ये लोग लड़ नहीं पा रहे हैं, ये लोग बात नहीं कर पा रहे हैं, ये लोग कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, वगैरह वगैरह। और वो नेता थे अश्विनी कुमार जी। अश्विनी कुमार जी कांग्रेस के रिजीम में एक बार केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। अश्विनी कुमार का पंजाब में, पंजाब के एक रिपोर्टर के तौर पे मैं कह रहा हूं, जब जिन दिनों मैं पंजाब में रिपोर्टिंग करता था, मैं स्वयं जानता हूं कि उनका कोई ठोस जनाधार किसी भी इलाके में नहीं है। वो स्वयं एक बौद्धिक हैं, तो लेकिन उनके इस्तीफे को अंग्रेजी मीडिया ने इतना हाईलाइट किया कि दिल्ली के प्रेस ने भी अंग्रेजी के कई ऐसे अखबारों को मैंने देखा कि फ्रंट पेज पर चार कॉलम में बड़ी-बड़ी खबरें छपी हैं, जैसे कि कोई बहुत बड़े जनाधार वाले नेता ने पंजाब कांग्रेस से अपने को डिसोसिएट कर लिया है। अब कौन नहीं जानता कि चुनाव के दौरान ऐसा होता है, लेकिन वो उत्तर प्रदेश में स्वामी प्रसाद मौर्य के मुकाबले के नेता नहीं है। जैसे स्वामी प्रसाद मौर्य निकले, एक बड़ी बात थी, क्योंकि एक सोशल बेस रखने वाला नेता जो स्वयं कैबिनेट मंत्री हो एक सरकार का और उस सरकार से निकल करके और बाहर आकर के कहीं और जा रहा है, एक बड़ी परिघटना थी। लेकिन उस, उसी अंदाज में अश्विनी कुमार के इस्तीफे को इतनी प्रमुखता मिली कि मतलब बड़ा आश्चर्य हुआ। तो ले देकर चुनाव रिपोर्टिंग से भी एक तरह से पॉलिटिकल बायसेस दिखाई दे रही हैं, पॉलिटिकल या राजनीतिक आग्रह पूर्वाग्रह दिखाई दे रहे हैं। लेकिन पंजाब में एक बड़ी दिलचस्प घटना ये भी सामने आ रही है कि आम आदमी पार्टी के बहुत सारे पुराने वर्कर्स भी आम आदमी पार्टी के खिलाफ अभियान चला रहे हैं। अब धर्मवीर गांधी पटियाला से आम आदमी पार्टी के 2014 में एमपी के रूप में चुनाव जीते थे, 2019 तक वो एमपी रहे और आम आदमी पार्टी की कितनी खतरनाक पार्टी है इस पर वो पूरे पंजाब में कैंपेन कर रहे हैं। और वो मजे की बात यह है कि कांग्रेस को भी सपोर्ट कर रहे हैं और संयुक्त जो किसान एक मोर्चा है जो राजेवाल साहब की अगुवाई वाला, उसके भी कुछ कैंडिडेट्स को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन उनका कहना है कि हम आगे की लड़ाई के मद्देनज़र पंजाब में चाहते हैं कि किसी कीमत पर आम आदमी पार्टी को यहाँ बढ़त न मिले, क्योंकि वो एक ऐसी राइट विंग पार्टी है उनके मुताबिक, धर्मवीर गांधी के मुताबिक, जो यहाँ पर बीजेपी की कमी, जो बीजेपी कमज़ोर है उसकी कमी को दूर करने की कोशिश कर रही है। तो उनका कहना है कि आम आदमी पार्टी एक ऐसी दक्षिणपंथी पार्टी है जिससे, जिसके पंजाब में महत्व पाने से पूरी की पूरी जो राजनीति अब तक रही है पंजाब की, वो डाइवर्ट हो जाएगी। इस तरह का वो कैंपेन कर रहे हैं और ऐसा कैंपेन करने वाले धर्मवीर गांधी की तरह बहुत सारे लोग भी हैं। तो दोस्तों, मैं बिल्कुल संक्षेप में आपको ये रिपोर्ट बता रहा हूं कि दरअसल आम आदमी पार्टी के जो पक्ष में एक मध्य वर्ग में एक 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 ऐसे खाते पीते समाज में भी अच्छी पकड़ है उसकी आम आदमी पार्टी की, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जहां तक उत्पीड़ित समाजों के वोट हैं, वो ऐसा लगता है कि कांग्रेस की तरफ मुखातिब हैं। अब देखना यह है कि किसान आंदोलन के दौरान जो वर्ग सबसे अधिक मुखर था, सबसे अधिक हिस्सेदार था, वो किसान था और उसमें भी जाट किसानों की संख्या ज्यादा थी। क्या वो शिरोमणि अकाली दल के मुकाबले क्या वो कांग्रेस पार्टी की तरफ जाता है या वो आम आदमी की पार्टी को भी वोट देता है? क्या वो विभाजित हो, होता है? भगवंत सिंह मान स्वयं उसी समुदाय से आते हैं, लेकिन भगवंत सिंह मान की charanjeet singh channi के मुकाबले एक नॉन सीरियस इमेज है। उनकी मैं इज्जत करता हूं, उनके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ भी हैं, लेकिन उनका एक जो आ, बोलने का अंदाज है, एक अपने आप को पेश करने का अंदाज है, पुराने कॉमेडियन रहे हैं, तो एक वो एक राजनीतिक परिपक्वता या एक गंभीरता, हालांकि वो बेदाग आदमी माने जाते हैं, थोड़े बहुत उनके उनके व्यक्तित्व को लेकर कुछ निगेटिव जरूर हैं जिनके बारे में उनके विरोधी बहुत आलोचना करते हैं, लेकिन सवाल इस बात का है कि charanjeet singh channi, भगवंत सिंह मान और अमरिंदर सिंह, अमरिंदर सिंह का खैर वो बड़े नेता हैं, लेकिन उनका गठबंधन इस लड़ाई में कहीं नहीं है। लेकिन इन दो नेताओं में क्या लोकप्रियता के हिसाब से भगवंत सिंह मान क्या वो टक्कर दे पाएंगे charanjeet singh channi का? मुझे लगता है कि पंजाब की आवाम का जो एक कॉन्ट्रडिक्शन सेंट्रल गवर्नमेंट से है, मोदी सरकार से है, जो किसान आंदोलन के दौरान भी देखा गया और अभी हाल में जब नरेंद्र मोदी जी कैंपेन करने गए थे उस वक्त भी देखा गया, जब किसान बनाम सरकार के बीच का मसला आ गया और उसमें charanjeet singh channi ने पंजाबियत का साथ दिया, पंजाब का साथ दिया, पंजाब के किसानों का साथ दिया। तो ये जो फैक्टर्स हैं वो किसानों के मतों का, किसानों के समर्थन का क्या हिसाब किताब लगाएंगे इस चुनाव में, इन सारी चीजों का जवाब मिलेगा। तो दोस्तों, पंजाब में डेरों का भी कम महत्व नहीं है और दिलचस्प बात यह है कि अभी हाल ही में प्रधानमंत्री ने व्यास स्थित जो एक बहुत बड़ा डेरा है, बहुत बड़ा डेरा है, डेरा है और उसके जो राधा स्वामी सत्संग, उसके जो चीफ हैं गुरिंदर सिंह ढिल्लो, उनसे भी मुलाकात की थी। और एक और बात हुई, हरियाणा सरकार ने जो गुरमीत सिंह उर्फ राम रहीम है, जो हत्या बलात्कार के सजा याफ्ता कैदी हैं उनको फरलो दिया, यानी उनको रिहा कर दिया कुछ समय के लिए। उस पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं कि ये कितना लीगल है, कितना इलीगल है। तो डेरों के जरिए भी charanjeet singh channi के जो दलित समर्थक हैं उनको बांटने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि माना यह जाता है कि डेरों के बहुत सारे समर्थक पंजाब के उत्पीड़ित समुदाय समुदायों के लोग हैं। तो देखना यह होगा कि आखिर पंजाब में ये बहुत सारे फैक्टर्स क्या रूप लेते हैं। तो लड़ाई पंजाब की बहुत दिलचस्प हो गई है। क्या होगा ये अवाम के हाथ में है, अवाम तय करेगी, मतदाता तय करेंगे। तब तक इंतजार कीजिए। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।